सो हेलो दोस्तों, नमस्कार। Investment Classes में आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में बात करें कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक के बारे में, जिनमें आज के दिन काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आ चुका है। सो स्टॉक में से कोई भी स्टॉक आप लोगों के पास है किसी भी लेवल पे, तो ये वीडियो का आपको ज़रूर देखना, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो सबसे पहले हम बात करेंगे Bajaj Finance लिमिटेड के बारे में। सो Bajaj Finance में आप देख पाएंगे आज के दिन के परफॉर्मेंस की बात करें तो हमें फ्लैट परफॉर्मेंस देखने को मिल रहे हैं। अगर हम पिछले एक मंथ की बात करें तो उसमें भी आपको एक फ्लैट ही परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। सो आज के दिन Bajaj Finance में हमें एक नेगेटिव अपडेट आते हुए देखने को मिले। सो अपडेट क्या है, डायरेक्टली हम चलते हैं उस अपडेट के ऊपर, जो कि आप देख पाएंगे Bajaj Finance. आप जब इन्वेस्टिक एंटिटीज की अगर हम बात करें तो कवरेज कर रहे Bajaj Finance को इस टाइम पे बाय जो है वो कट किया जा रहा है और इन स्टॉक को सेल के सेलिंग के रिकमेंड किया जा रहा है। और आने वाले टाइम में अगर आप इन स्टॉक को सेल करके चलोगे तो आने वाले टाइम में Bajaj Finance आपको पाँच हज़ार के भी नीचे यानी कि चार हज़ार आठ सौ तक ये स्टॉक आपको जाते हुए देखने को मिल सकता है, जो कि आप देख पाएंगे ये आज के दिन की ये टारगेट है। सो इसके पीछे का रीज़न क्या है, क्योंकि मैंने आपको मल्टीप्लाई टाइम बता चुका हूँ, कोई भी ब्रोकरेज हाउस, कोई भी बड़े ब्रोकरेज हाउस या कोई भी छोटे ब्रोकरेज हाउस किसी भी स्टॉक का अगर अपसाइड या डाउन साइड टारगेट देता है तो उसके पीछे का रीज़न आप आइडेंटिफाई ज़रूर करना, कुछ ना कुछ रीज़न आपको मेंशन करते हुए देखने को आपको ज़रूर मिल जाएगा। तो उन्होंने जो इन स्टॉक को सेल करने के रिकमेंड किया और आने वाले टाइम में स्टॉक की बहुत ही नीचे लेवल के डाउन साइड टारगेट दिए, लगभग पाँच हज़ार के भी नीचे चार हज़ार आठ सौ तक ये स्टॉक आते हुए देखने को आपको मिल सकता है। सो इसके पीछे का रीज़न क्या है, और इसके पीछे का रीज़न है दोस्तों जो कि आप देख पाएंगे यहाँ पे पूरी तरह से वो मेंशन है। कुछ पॉइंट ऐसे भी जो कि लॉजिकल है, जैसे कि आप बोल सकते हो कंपनी पिछले दस साल से, पिछले पाँच डिकेड से अगर बात करें, पिछले दस साल से कंसिस्टेंसी ग्रोथ दिखा रहे हैं। किसमें एसेट क्वालिटी की बात करें, चाहे एसेट अंडर मैनेजमेंट की बात करें, चाहे प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें, अच्छे खासा हमें ग्रोथ देखने को मिले। लेकिन आने वाले टाइम में कंपनी को बहुत सारे चैलेंजेस फेस करते देखने को मिल सकता है। और इसके पीछे का रीज़न है कि जो बढ़ती हुई हमें कंपटीशन देखने को मिले, जो कि आप देख पाए इंक्रीजिंग कंपटीशन। चाहे अगर हम पेटीएम की बात करें, चाहे हाल ही में जो आपने देखा होगा जियो फाइनेंस हमें इंटर करते देखने को मिल रहा है, जिनके चलते शायद से ये जो ग्रोथ आपको Bajaj Finance पिछले दस साल से अच्छी तरह से हमें दिखाते देखने को मिल रहा है, तो शायद से ग्रोथ में आपको थोड़ा बहुत स्लो डाउन देखने को मिल सकता है, जिनके चलते इन स्टॉक के इन स्टॉक को इस लेवल पे सेल करने के रिकमेंड किया और आने वाले टाइम में स्टॉक आपको चार हज़ार आठ सौ तक भी आते हुए देखने को मिल सकता है। तो क्या इसके चलते, इस न्यूज़ के चलते जितने भी Bajaj Finance के शेयर होल्डर है, तो क्या उनको पैनिक करने की ज़रूरत है दोस्तों? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कोई भी रिपोर्ट आता जाता रहता है, वो उनके रिसर्च होता है, उनके एनालिसिस होता है, तो उनके हिसाब से आपको बिल्कुल भी डिसीजन लेना नहीं होता। लेकिन नो डाउट ये जो उन्होंने देखो आज के दिन जो उन्होंने ये न्यूज़ उन्होंने पब्लिश किया है, लगभग आप ऐसा बोल सकते हो बारह साढ़े बारह परसेंट के, मतलब बारह साढ़े बारह बजे के आसपास। लेकिन उससे अगर आप देखोगे स्टॉक में आपको ज़्यादा इंपैक्ट देखने को नहीं मिला। हाँ नो डाउट जब ये न्यूज़ आया था थोड़ा बहुत गिरावट देखने को मिला था एक परसेंट के आसपास, उसके बाद हमें जो क्लोजिंग है वो पॉजिटिव भी देखने को मिला। तो कुछ ज़्यादा आपको आज के दिन इंपैक्ट देखने को नहीं मिला। और आने वाले टाइम में भी इस न्यूज़ के चलते, इस रिपोर्ट के चलते Bajaj Finance के स्टॉक में आपको ज़्यादा नेगेटिव मोमेंटम देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन उन्होंने जो लॉजिक पेश किया, जिस हिसाब से हमें कंपटीशन इंक्रीज होते देखने को मिला, तो शायद से आने वाले टाइम में कंपनी को थोड़ा सा ग्रोथ का स्लो फेस मतलब स्लो डाउन भी आपको दिखाते हुए देखने को मिल सकता है। ये पॉइंट तो बहुत ही लॉजिकल था, लेकिन जिन्होंने ये टारगेट दिया तो कुछ खास पॉपुलर नहीं है, जिनके चलते स्टॉक में हमें कुछ खास नेगेटिव मोमेंटम देखने को नहीं मिला। इससे पहले आपने देखा होगा जो एम्बिट कैपिटल, जो कि बहुत बड़ा नाम है, उन्होंने जो टारगेट दिया था, जिस दिन दिया था उसी दिन आपने देखा होगा स्टॉक में एक अच्छे खासे गिरावट देखने को मिला था। स्टॉक के जो टारगेट दिया था वो लगभग फाइव थाउजेंड के आसपास, लेकिन इन्होंने जो टारगेट दिया वो तो इससे भी नीचे। और इन्होंने जो जब टारगेट दिया था उनके पीछे का लॉजिक यही था कि आने वाले टाइम में कंपनी की जो ए यू एम है, एसेट अंडर मैनेजमेंट, उनमें एक अच्छा खासा स्लो डाउन देखने को मिल सकता है, जिनकी चलते स्टॉक का ग्रोथ आपको अप साइड में बहुत ही कम देखने को मिलेगा। तो अगर आपके पास है तो आप सेल करके चल सकते हो और स्टॉक आपको पाँच हज़ार तक भी आते देखने को मिल सकता है। और जैसे ये रिपोर्ट आया, जैसे ये न्यूज़ है, वैसे स्टॉक में एक अच्छे खासे हमें गिरावट देखने को मिला। लेकिन आज के दिन जो न्यूज़ है इसका इंपैक्ट आपको ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर आपके पास है Bajaj Finance स्टॉक, भले इस लेवल पे क्यों ना हो और ये न्यूज़ पब्लिश हो, तो बस न्यूज़ के चलते बिल्कुल भी आपको पैनिक करने की जरूरत नहीं है। अब बाजार में आए हो, आए दिन कुछ ना कुछ आपको पॉजिटिव न्यूज़, किसी ब्रोकरेज के हिसाब से नेगेटिव न्यूज़, ये चीज़ें चलते रहते हैं। आपका बस कंपनी के ऊपर ट्रस्ट होना चाहिए, कंपनी के बिजनेस के ऊपर आपका फोकस होना चाहिए। बिजनेस की बात करें, हाल ही में आपने देखा कंपनी ने क्वार्टर फोर के बिजनेस अपडेट किया था, तो हर चीज़ में धमाकेदार अपडेट, छः के छः सारे सेगमेंट में बहुत ही धमाकेदार ग्रोथ देखने को मिला। ये हर बार की कंपनी बहुत ही बेटर ही परफॉर्मेंस दिखाता है। तो है आपके पास Bajaj Finance कंसिस्टेंसी प्लेयर और अपने सेक्टर का ये लीडिंग कंपनी, तो है आपके पास तो बिंदास कंटिन्यू करना। क्या डिसीजन लेने हैं तो शायद ट्वेंटी सेवन या ट्वेंटी सिक्स को इसके नंबर है, प्लीज़ नंबर देखना जब, और दस दिन बाद इसके नंबर ही है, तो नंबर देख के अगर आप बाय करोगे, भले पाँच हज़ार आठ सौ की जगह छः हज़ार रुपये स्टॉक आप मिल जाए तो भी आपके पास एक लॉजिक होगा। बिना लॉजिक के देखिए अगर आप बाय करोगे तो थोड़ा सा गलत वो डिसीजन रहेगा आपका। तो प्लीज़ नंबर आगे एक बार नंबर देखना, उसके बाद अपना चाहे एवरेजिंग हो या फ्रेश बाइंग हो, उसके बारे में आप डिसीजन ले सकते हो। The next stock है हमारा सो एंजल लोन लिमिटेड। सो अगर एंजल लोन लिमिटेड की बात करें, सो आज के दिन एक लगभग दो परसेंट के आसपास हमें तेजी देखने को मिला, लेकिन उससे इंपॉर्टेंट चीज़ स्टॉक ने जो क्लोजिंग दिया है, जो लोग इस चैनल को इस चैनल को रेगुलर फॉलो करते हैं, मैं एक चीज़ बार बार बताता हूँ, ये जो बारह सौ पचास के लेवल है, आज नहीं तो कल, नहीं तो परसों, एक मंथ बाद, दो मंथ बाद या फिर रिजल्ट के बाद वो अचीव तो ज़रूर करेगा। और अचीव करने के बाद सिर्फ अचीव ही नहीं करेगा, सस्टेन करके एक बहुत ही शानदार रैली दिखाएगा। तो फाइनली इस लेवल को हमें अचीव करते हुए देखने को मिल रहे हैं। और अचीव करने के बाद ये मैं बार बार इसलिए बोलता था दोस्तों, जो बारह सौ पचास के लेवल है आप देख पाएंगे बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट ले, नो डाउट आज के दिन सिर्फ क्लोजिंग दिया, क्या वो इसको ऊपर सस्टेन रख पाएगा ये भी देखना इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो अगर सस्टेन रहता है और इसी बीच में और लगभग आप बोल सकते हो आज बारह अप्रैल है और पाँच दिन बाद कंपनी के नंबर है, अगर नंबर यहाँ पे अच्छे दिखा देता है, अगर बाजार ने जितना उम्मीद किया उससे अगर बेटर नंबर दिखा दे तो नो डाउट सत्रह सौ पचास के लेवल तक आपको easily no doubt ups and down जरूर आएगा, पंद्रह सौ पचास, सोलह सौ, सोलह सौ पचास, सत्रह सौ, सत्रह सौ पचास ऐसे करते करते जाएगा, लेकिन जाएगा ज़रूर। और इसी चीज़ों को देख के जो टॉप लेवल से स्टॉक अभी लगभग थर्टी फाइव परसेंट गिरावट देखने को मिलेगा, बीच में फोर्टी फाइव परसेंट था, मैंने आपको बताया कि चाहो बाय कर सकते दस क्वान्टिटी लगभग हज़ार के लेवल पर बाय करके चल सकते हो। अभी तो आपने देखा होगा अब साढ़े बारह सौ पे आ गया, तो थर्टी फाइव परसेंट के जो गिरावट देखने को मिले, तो बहुत सारे ब्रोकरेज हाउस इन स्टॉक को इस लेवल पे बाइंग करने के रिकमेंड किए जा रहे हैं। और आने वाले टाइम में आप देख पाएंगे आज के दिन जो क्लोजिंग दिया उन्होंने, लास्ट क्लोजिंग आप देख पाएंगे, तो इस लेवल पे 1750 तक भी आपको जाते हुए देखने को मिल सकता है। तो नो डाउट कंपनी में तो पूरा पोटेंशियल है। अगर आपके पास है एंजल लिमिटेड, मैं बार बार यही चीज़ें बोलता हूँ, इस लेवल पे कितने भी क्वान्टिटी है, चाहे 1 लाख इन्वेस्टमेंट किया या 2 लाख, आपको अगर लॉस हो रहा है, मैं प्रॉफिट की बात नहीं कर रहा, लॉस हो रहा है और आप सोच रहे हो कि क्या करना चाहिए, तो सिर्फ होल्ड और कंटिन्यू, आपको पैसा डेफिनेटली मिल जाएगा, वो भी अच्छे खासे रिटर्न के साथ। Then next stock है हमारा K P R T technology. So no doubt जब से ये रिपोर्ट आया आप देख पाएंगे हमें सिर्फ तेजी और तेजी देखने को मिले। अगर आज के दिन की बात करें एक डेढ़ परसेंट की तेजी, बीच में तो आपको पता है बहुत ही एक ही दिन में स्टॉक 17-18% गिरते हुए देखने को मिला और इसके पीछे का रीज़न भी आपको पता है। उसके बाद जो ये कमबैक देखने को मिला उसके पीछे का रीज़न है एफ पी I. हाल ही में मैंने कल के दिन आपने देखा होगा इनके जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है उस डेटा को मैंने अपडेट किया, तो एफ पी I का इनफ्लो लगभग 3% से इंक्रीज हुआ, जिनके चलते इसी चीज़ के चलते स्टॉक पे एक अच्छे खासा हमें तेजी देखने को मिले। तो प्लीज़ इस तेजी में आप पार्टिसिपेंट और बिल्कुल भी मत करना। जितनी भी आपके पास क्वांटिटी है, जितनी भी क्वांटिटी है बिंदास होल्ड करें, सिर्फ होल्ड और कंटिन्यू। अगर एडिशन करने हैं आपको या फेस बाइंग करनी है तो क्यू फोर के नंबर स्टार्ट हो चुका है। क्यू फोर के नंबर एक बार देखना दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्या जितना जेपी मॉर्गन ने कहा था उस हिसाब से आने वाला नंबर, या जो 900 के ऊपर से कंपनी सेल दिखाते हैं 917 करोड़, क्या उसको बीट करेगा, ये देखना बहुत ही इंटरेस्टिंग रहने वाला है। सो, सो वीडियो इतने कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।